Hello everyone, welcome to CUET PG Adda247। स्वागत है आप सभी का। मैं सोनू कुमार, आप सभी का मेंटोर, आप सभी का वेलकम करता हूं। CUET PG 2025 की परीक्षा में अगर आपने ये पांच गलती कर दी है तो आप सभी का एग्जाम का जो प्रिपरेशन है, जो आपने तैयारी करी है, वो सब के सब बर्बाद हो जाएंगे। अगर आप ये पांच चीज़ों को नहीं कर रहे हैं, अगर आप ये पांच चीज़ों को फॉलो नहीं करते हैं तो तैयारी करना छोड़ दीजिए। तैयारी करने का कोई फायदा यहाँ पर नहीं होने वाला है। आप सभी ड्रीम कॉलेज का सपना देख चुके हैं और इस ड्रीम कॉलेज सपने को पूरे करने के लिए आपको कुछ चीज़ें करनी चाहिए और वो क्या है उसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगा इस वीडियो को आप सभी लोग लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए और यहां पर डिस्कशन करेंगे कि क्या वो मिस्टेक्स हैं जो आपको नहीं करने हैं। सबसे पहले कि आप क्या करते हैं, Exam pattern को और अपने सिलेबस को आप नहीं पहचानते हैं। आप जिस भी पेपर की तैयारी कर रहे हैं CUET PG के लिए, आप उस पेपर के सिलेबस को देखिए कि आपको पढ़ना क्या है और साथ में जो Exam pattern है, कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं, कितने समय मिलने वाला है, ठीक है, कितने मार्किंग रखा गया है, एक सवाल पर कितने सही नंबर हैं। अगर हम बात करें यहां पर तो सीओक्यूपी 11 और COQP 12, COQP 11 plus COQP 12 की अगर हम बात करते हैं या किसी भी परीक्षा की बात करें, यहाँ पर जो भी पेपर कोड आप फॉलो करते हो तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आपसे पूछे जा रहे हैं वो 75 रहने वाले हैं। टोटल मार्क्स जो आपको पूछे, आपके नंबर जो मिलने वाले हैं वो है 300, ठीक है, यानी कि एक क्वेश्चन जो होगा वो 4 नंबर के यहां पर रखे गए हैं और माइनस वन का निगेटिव मार्किंग जो है वो रखा गया है। साथ में आप जिस पेपर कोड की तैयारी कर रहे हैं, किसी डोमेन सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हैं, तो जाकर सबसे पहले क्या करिए, आप अपने सिलेबस को देखिए कि सिलेबस के अंदर में क्या-क्या टॉपिक्स यहां पर रखा गया है जो आपको पढ़ना है, जहां से क्वेश्चंस आपसे पूछ, <coughs> पूछा जाएगा। सेकेंड थिंग कि आप क्या करते हैं कि आप प्रीवियस ईयर पेपर को प्रैक्टिस नहीं करते हैं। आप सीधा किसी की क्लास में जाकर आप क्लास करते हो, किसी बुक से क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हो, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट पेपर है प्रीवियस ईयर पेपर्स, आप उसके गो थ्रू नहीं करते हैं, आप उनके सवालों को सॉल्व नहीं करते हैं, जो आप सबसे बड़ी गलती करते हैं। तो सबसे पहले आप जिस भी पेपर की तैयारी कर रहे हैं, है ना, लास्ट 2-3 साल का पेपर जो है वो आप जरूर सॉल्व करें। सॉल्व करने का फायदा क्या होता है कि आपको मालूम चलेगा कि जो क्वेश्चन के पैटर्न है वो क्वेश्चन के पैटर्न यहां पर क्या रखे गए हैं और कैसे सवाल पूछा गया है। दूसरा कि जो लेवल ऑफ डिफिकल्टी था वो level of difficulty last year papers के अंदर में क्या रहा था, ठीक है, सवाल जो पूछे गए हैं वो किस किस चैप्टर से ज्यादा सवाल पूछे गए हैं, ये सभी डिटेल्स आपको कहां मिलेगा, प्रीवियस ईयर पेपर में मिलेगा और ये आपको मदद करेगा आने वाली परीक्षा के लिए तैयार होने में। तो सभी लोग अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व नहीं किया है तो सॉल्व कर लीजिए। रीजनिंग के लिए मैंने ऑलरेडी प्रीवियस ईयर पेपर का पूरा का पूरा सीरीज करवाया हुआ है, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, आप सभी को मिल जाएगा। उसके बाद अगर हम बात करें यहां पर तो आप बहुत रैंडमली पढ़ाई करते हैं, आपके पास कोई फिक्स रूटीन नहीं है, आपका कोई टाइम मैनेजमेंट नहीं है। अगर आप ये गलती करते हैं तो मत कीजिए, क्योंकि बहुत सारे सब्जेक्ट हैं। अगर हम बात करें सीओक्यूपी और सीओबी ट्वेल्व के लिए जनरल पेपर जो हमारा है, जिसमें कि क्वांट पढ़ना है आपको, रीजनिंग पढ़ना है आपको, डीआई पढ़ना है आपको, है ना, इंग्लिश पढ़ना है आपको, हिंदी पढ़ना है आपको, करंट अफेयर्स पढ़ना है आपको, कंप्यूटर पढ़ना है आपको, तो इलेवन ट्वेल्व मिलाकर मैं ये सारे सब्जेक्ट की बात कर रहा हूं। तो अगर आपको इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, आप आप एमबीए की तैयारी कर रहे हो, आप CUET PG एलएलबी की तैयारी कर रहे हो, आप एमसीए की तैयारी कर रहे हो, जहां पर आपको रीजनिंग पूछा जाएगा, कंप्यूटर साइंस भी पूछा जाएगा, तो आपको करना पड़ेगा टाइम मैनेजमेंट। हर सब्जेक्ट के लिए आपको टाइम करना होगा अलॉट, और उसके मुताबिक आप फिक्स टाइमिंग देकर जो है वो सब्जेक्ट पढ़ेंगे। अगर एक सब्जेक्ट उठाया, सिर्फ उसको ही पढ़ रहे हैं, तो बाकी के सब्जेक्ट आपके रह जाएंगे। लेकिन अगर आप मिक्स कर कर पढ़ाई करोगे, है ना, आपने क्वांट को कुछ समय दे दिया, रीजनिंग को कुछ समय दे दिया, थोड़ा देर करंट अफेयर्स पढ़ लिया, थोड़ा देर इंग्लिश रिवाइज कर लिया, तो इस प्रकार से पढ़ने से क्या होगा कि इकट्ठा एक साथ आपके कई सारे सब्जेक्ट जो हैं वो तैयार होंगे। टाइम मैनेज करना सीखिए, घर के काम होंगे वो भी करना होगा, कॉलेज जाना है तो कॉलेज भी जाना होगा, तो और भी बहुत सारी चीजें हैं आपके 24 घंटे के अंदर में। तो 24 आवर्स में आप किस प्रकार से हैंडल कर रहे हैं अपने काम को, अपने पढ़ाई को, ये बहुत मैटर करता है। और आप इस एज में हैं जहां पर आपके घर के काम भी आपको करने होते हैं और आपको पढ़ाई भी करना होता है। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी होंगे जो वर्किंग होंगे, जो ऑलरेडी जॉब में हैं और वो फिर भी पीजी की तैयारी में लगे हुए हैं। तो आप सभी कमेंट में ज़रूर मेंशन करिएगा कि टाइम मैनेजमेंट को लेकर कोई दिक्कत आप महसूस करते हैं कि घर का काम करता हूँ, मार्केट जाना होता है, पढ़ाई नहीं कर पाता हूं, या जो भी दिक्कतें महसूस करते हैं आप कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिएगा। तो एक रूटीन आप बना लीजिए कि इस रूटीन के मुताबिक जो है वो हमें डेली टारगेट्स जो हैं वो फॉलो करने हैं, और डेली टारगेट्स अगर आप फॉलो करोगे तो आप एक सही समय के हिसाब से जो है वो सिलेबस को कंप्लीट करोगे, आप प्रैक्टिस भी कर पाओगे और सारी चीजों को देख पाओगे ध्यान से, ठीक है। उसके बाद अपने कॉलेज और अपने कोर्सेज के बारे में जानिए। अगर आप एमबीए की तैयारी कर रहे हैं तो कौन-कौन से कॉलेज हैं जहां पर आपका एडमिशन हो सकता है। अगर आप पीजी एलएलबी की तैयारी कर रहे हैं तो कौन से कॉलेज हैं। आप एमसीए की तैयारी कर रहे हैं तो कौन से कॉलेज हैं। आप एमए पॉलिटिकल साइंस की तैयारी कर रहे हैं, आप एमए हिस्ट्री की तैयारी कर रहे हैं, एग्रीकल्चर की तैयारी कर रहे हैं, कंप्यूटर साइंस की तैयारी कर रहे हैं, एमसीए की तैयारी कर रहे हैं, तो इन सभी कोर्सेज के लिए आप जिस कोर्सेज की तैयारी कर रहे हो सबसे पहले उसके बारे में जानो, सिलेबस क्या है, सब कुछ। उसके बाद आप एंट्रेंस देने के बाद जब स्कोर कार्ड आएगा तो आप किस किस कॉलेज में काउंसलिंग के लिए जा सकते हो, अपने कॉलेज के बारे में जानिए कि कॉलेज कैसा है, उसकी रेटिंग्स क्या है, ठीक है, कितने फीस है, कहां पर यह कॉलेज पड़ता है, किस जगह पर यह कॉलेज है। तो ये सारी जानकारी जो है वो आपके पास होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि पेपर देने के बाद आप जिस कॉलेज का सपना देख रहे थे वो कॉलेज में वो कोर्स ऑफर किया ही नहीं जाता है। तो ये गलती मत करिएगा, चाहे वो डीयू के बारे में जानना हो, बीएचयू के बारे में जानना हो, जेएनयू के बारे में जानना हो, और जितने भी हमारी यूनिवर्सिटीज हैं अलग-अलग कोर्सेज ऑफर करते हैं, तो जाकर उसके बारे में सबसे पहले रिसर्च करिए, जानिए। लास्ट यहां पर देखो मॉक टेस्ट पेपर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप एक बार सिलेबस को कंप्लीट कर लेते हो तो मॉक टेस्ट देना मत छोड़िए, चाहे आप सेक्शनल मॉक टेस्ट दे रहे हैं, ठीक है, सेक्शनल इन द सेंस की टॉपिक वाइज, ठीक है, topic wise sectional mock test दे रहे हैं और साथ में जब ये पूरा हो जाए तो फुल लेंथ मॉक जो है वो आप सभी को देना आवश्यक होता है, ठीक है। तो पहले शुरुआती दौर में क्या होता है कि हम प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, है ना, कुछ कुछ चैप्टर्स पढ़ रहे होते हैं, कुछ कुछ टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं, तो साथ में हम क्या करेंगे, सेक्शनल वाइज टॉपिक वाइज कुछ क्वेश्चंस को हम मॉक के रूप में लगाएंगे टाइमर सेट कर कर। उसके बाद जब पूरी तैयारी हमारी हो जाएगी उसके बाद हम शिफ्ट करेंगे फुल लेंथ मॉक पर, जहां पर हम पूरे एक ओवरऑल पेपर जिस प्रकार से एग्जामिनेशन में सीबीटी मोड में पूछा जाता है उस प्रकार से हम पूरे फुल लेंथ मॉक देंगे और अपनी गलतियों को जानेंगे कि कहां पर मेरा सवाल गलत हुआ है, कहां पर मेरे अंदर कमी है, टाइम मैनेजमेंट को लेकर दिक्कत है, कॉन्सेप्ट को लेकर दिक्कत है या सॉल्व करने की स्ट्रैटेजी को लेकर दिक्कत है। जो भी दिक्कत महसूस करेंगे वो सब आपको मालूम चलेगा जब आप मॉक टेस्ट देंगे, ठीक है। तो मॉक टेस्ट को हमें अवॉइड नहीं करना है, मॉक टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो सेक्शनल टॉपिक वाइज हो, चाहे वो फुल लेंथ कंप्लीट मॉक हो, ठीक है। बाकी अगर आप तैयारी कर रहे हैं और चाहते हैं आपको पूरा गाइडेंस, एक पूरा मेंटोरशिप आपको प्रोवाइड किया जाए, है ना, कि भाई एक आदमी है जो आपको पूरा गाइड कर रहा है, तो आप मुझसे गाइडेंस और मेंटोरशिप जो है वो ले सकते हैं, हमारे बैचेस में ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। हमारे बैचेस में आप ज्वाइन करिए और ज्वाइन करने से आपको यहाँ पर जो है वो डिस्काउंट, मेंटोरशिप जो भी है वो सब कुछ मिलेगा आपको। ये मेरा ईमेल आईडी है जहां पर आपको मुझसे कांटेक्ट करना है। इस ईमेल आईडी पर आप अपना मैसेज जरूर ड्रॉप करें कि सर मुझे तैयारी करनी है, कौन सा बैच ज्वाइन करना है, कैसे तैयारी करना है, वो सारी बातें मैं आपको बताऊंगा। जब आप मुझे मेल करोगे, मैसेज करोगे यहाँ पर, तो अपना नाम और नंबर जरूर मेंशन करिएगा ताकि मैं आपको डायरेक्ट कॉल कर पाऊँ और आपसे बातचीत कर कर जो है वो आपके क्वेरीज को सॉल्व कर पाऊँ। फीस में डिस्काउंट करने के लिए कूपन कोड आपको यूज करना है सोनू 80। इस कूपन कोड पर आपको मेंटोरशिप भी मिलेगा और साथ में डिस्काउंटेड फीस में आपका एडमिशन जो है वो हमारे बैचेस में हो जाता है, है ना। हमारे बैचेस जो हैं तो कैसे ज्वाइन करना है, तो आप सभी अपने एप्लीकेशन में अड्डा 247 के एप्लीकेशन में या फिर वेबसाइट पर जाकर कोर्सेस में आपको करना है select UG and PG entrance examination, फिर यहां पर आएगा CUET pg, ठीक है। और अगर बात करें अभी तो CUET pg महापैक में जो है वो अभी आपका डिस्काउंट भी चल रहा है, तो आप सभी डिस्काउंट का फायदा भी उठा सकते हैं। किसी भी कोर्स को ज्वाइन करने का, चाहे वो CUET 11 के लिए है, CUET 12 के लिए है, है ना, अध्ययन बैच है, तेजस बैच है, या जितने भी हमारे महापैक है, टू इन वन महापैक है, कल्कि बैच है, तो आप सभी ज्वाइन करने के लिए, या क्वांटम बैच है, जैसे कि मान लीजिए ज्वाइन करना है, किस, किसी भी बैच को ज्वाइन करना है, तो इस प्रकार से हम उस बैच पर जाएंगे। यहाँ पर बाय now का ऑप्शन आता है, बाय now पर क्लिक करेंगे। कूपन कोड में हम यहाँ पर सोनू 80 लिखेंगे, है ना। मैंने आपको बताया है कि सोनू 80 कूपन कोड आपको यूज करना है, जहां पर आपको डिस्काउंट और एक गाइडेंस मेंटोरशिप जो है वो मेरे द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा। तो हमने लिखा यहाँ पर कोड कूपन कोड में सोनू एट्टी डाला, यहाँ पर हमने अप्लाई किया और अप्लाई करने के बाद ये डिस्काउंटेड प्राइस पर अवेलेबल हो जाएगा। प्राइस में आपका डिस्काउंट यहाँ पर हो जाता है और 30% डिस्काउंट होने के बाद इस प्राइस पर यह बैच मिलेगा। बाकी बैचेस में भी इसी प्रकार से आप डिस्काउंट जो है वो ले सकते हैं सोनू 80 कूपन कोड यूज कर कर। और इस ईमेल आईडी पर मैसेज करना बिल्कुल मत भूलिएगा, अपने डाउट्स एडमिशंस को लेकर या जो भी क्वेरी आपके हों आप मुझे मेल कर दीजिए, ठीक है। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा कि ये पांच गलती आपको नहीं करनी है। अगर आप अपने डेली रूटीन में 24 घंटे में जिस प्रकार से भी तैयारी कर रहे हैं, आप मुझसे अपना एक एक्सपीरियंस जो है वो शेयर कर सकते हैं कि सर मेरी तैयारी ऐसी होती है या, या मुझे ये परेशानी फेस होता है, घर का काम है, ऑफिस का काम है, पढ़ाई है, बहुत सारी चीज़ें के ज़िंदगी में, हर के ज़िंदगी में जो है वो आता है। तो आप सभी कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करें। साथ में मैंने कोर्सेस और कॉलेज की बात करी है, तो आप सभी कमेंट में मेंशन करिएगा कि कौन से कोर्सेज की तैयारी आप कर रहे हैं और किस कॉलेज को आप टारगेट कर रहे हैं, आपका ड्रीम कॉलेज कौन सा है, उस वो भी बातें कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कर देना, ताकि मुझे भी मालूम हो कि हमारे विद्यार्थी जो हैं वो किस कॉलेज को टारगेट कर रहे हैं, किस कोर्सेज की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, thank you so much, have a good day, take care.